नमस्कार मैं हूँ आपके साथ निहारिका महेश्वरी ज्यादा कर लंबा समय ले चुकी है अधिवक्ताओं की मांग है कि जिला जज को हटाईए जिला जज को नहीं हटाएंगे तो हम काम नहीं करेंगे आम आगमी देखी परिशान हो गया है न्याई के मंदिर में उसे न्याई नहीं मिल रहा है केसिज वैसे ही पेंडिंग थे जजज वैसे ही कम थे और एक जिला जज को लेकर ये लगातार इतना बावाल बढ़ गया है कि इलाबाद हाई कोट तक को हस्तक शेप करना पड़ा वकील आज कह रहे हैं कि कोट से लेकर रोट तक हम संघर्ष करेंगे चार राज्यों के वकील उनके साथ मिल गए है 2000 के उपर वकील हैं कह रहे हैं कि जिला जजज जिस तरीके से ब्रश्चाचारा रभधरिभाशा का इस्तिमाल करते हैं वो हम टॉलरेट नहीं कर सकते हैं इलाबाद हाई कोट कह रहा है कि आप अपना काम शुरू करिए लेकिन वकील नहीं मान रहे हैं सवाल ये है कि क्या ये वकील खानून से उपर हैं पैरवी ये खानूनी तोर पर करते हैं सम्विधान की दुहाई देते हैं लेकिन अगर एक उच्दम नयाय ले अगर एलाबाद हाई कोट कुछ बोल रहे है तो उसका क्यों नहीं मान रहे है क्यों वकीलों में इतनी मान अफ्ता नहीं है कि उनके जो इगोज हैं वो आम आदमी या उनके क्लाइंट के इंट्रेस्स से बड़े हो गए ये एक बड़ा सवाल है क्योंकि एक महिने से ज्यादा का समय अगर कोई कोट किसी स्ट्राइक के कारण ठप हो जाती है तो आप समझेए कि मसले जितने पेंडिंग होते हैं उतनी टेंशन आम आदमी की बढ़ जाती है मेरे साथ इस वक्त दो पैनलेस्स मौजूद हैं यह लीगल एक्सपर्ट है सुप्रीम कोट के अड़ोकेट शिफकुमार ठिपाठी जी और वेत ठिपाठी जी आपका स्वागत है हमारे चानल में शिफकुमार जी यह जो काला कोट होता है इस से सब डरते भी हैं और इसके पास सब जाते भी हैं कि इनसाफ हमें दिलाएगा लेकिन जो कानपूर में हो रहा है यूपी बार काउंसल विरोध में है चार राज्यों के अधिवक्ता हैं और कह रहे हैं कि हमारी एक हवास पर पांच हज़़ार से ज्यादा अधिवक्ता खड़े हो जाएंगे यह जो गुंड़ाई है यह कानून से उपर क्यों हो गई है और इसको लेकर आपका क्या रियाक्शन है जैसा आप देख लेंगे हैं कि यह जो है मुव्मिंट बहुत दिन से चल रहा है और इस पे हाई कोड की साथ जलों के बेंड ने एक कंटेम क्रिमनल कंटेम नोटिस भी विजा था वहां कि दो प्रेसिडे से तिपाठी जी उन्होंने कहा कि जो है पूड निकाम आपकी जो लाइसेंस को रिस्पेंट कर देंगे अगर आप दो काम पे नहीं लोटे और साजी चीजी नहीं मेरा यह मानना है जिसको नुने कहा कि जो है आप हमको पूड जो भी चाहे सजा दे दे मुझे चाहे जो है जो है जो रवया काम करने का जो वकीलों को पतारित करने का और सारी चीजे उस पर प्रसुचिशी लगा रहे थे उससे वह पीडित थे और ज्यादा तर वार इसलिए उनके समर्थन में आ गई हाला कि इससे क्या होता है कि जो वादी है वो परिशान होता है जिनकी वाई नि दे पाते हैं जिसके कारण मामला जो है विचारा धिन रहे जाता है और उनको जो न्याय मिलना समय से चाहिए उसमें दूर की कौड़ी हो जाती है तो मिर्दा तर यह मानना है अभी आपको पता कि जो है ला कमिशन जो है जो 66 की जो रिपोर्ट में ये कहा गया था कि हर डिस्टिक में एक जो है अधिवक्ता का वो बनाया जाए जो ग्रिवांस का सेल बनाया जाए जिसको का जो है प्रिस्टिक जड़ जिसको चाहे अपनी एक कमेटी बनाके दे टू दे उनकी प्राब्लम को सुना करें लेकिन आज तक उसे कोई अमल नहीं हुआ अगर ऐस पेढ़ रहा जाता है तो यह प्राप्लम बटी जाएगी अधिवक्ता भी तो को हटी चलते तो कहीं न कहीं अपने पेसे में ज्यादा प्राप्लबलम आ रे हैं जिस वे इस यह सम्स्या आ हूं मुझे लगता है कि जो पूर्ट ने जो आडर पास किया जो कंटेंट किया उससे पहले उनको उस सारी चीजों को सुनना भी चाहिए था कि ये प्रॉब्लम आकर आएक ऐसे क्यों जो है ये लोकिन सारे जो है उस पर बैठे हुए हैं धरने पे और आप आपने देखा होगा कि कि चाहराजों में भी बढ़ता जा रहा है हाला कि एड़ोएक में एड़ोएक एड़ोएक 1967 में ये है कि कोई भी अधिवक्ता की कोई समस्या आती है तो बार काउंसिल की जुम्यदारी होती है कि वो उनके प्रोटेक्शन करें उनका राइट उनकी जोगी लिवर्टियों प पाइट किया बार काउंसिट से पहले ही पुना चाहिए उसके बाद इनको समझ करना चाहिए कि आप आखे क्या इसी जबरता पड़े कि इनको जो है हर्ताल करना पड़ा है और इसको देखते हुए नियोंने लेना चाहिए हाला कि जो है पूर्ट ने जो इस्टिक रूट से हर्ताल नहीं करने का दौहाजार तिन के जो जर्मेंट है वह बताता है जो कि जो है कैप्टन हरीश उपल का उसमें कहा गया था कि जो है हर्ताल कोई राइट नहीं है यह कंडिस्नल राइट है अगर कोई बहुत बढ़िल प्रब्लम आती है उसके तब यह सारी चीजे होती ह कि इसके साथ अगर वो हड़ान ना करें तो उनकी समस्याओं को भी जानना जरूरी है अगर उसका निश्पादन नहीं होता है तो यह सारे प्राव्म्स क्रेट होगे और यह समस्याय बढ़ती रहेंगे उनकी भी समस्याय होती हैं उनके भी इसूल होते हैं पूर्ट में जजों के बीच में जजों के बीच में बार बेंच में जब डिफरेंसेस क्रेट हो जाते ही तो यह नौबत आती है इसको अमल करते ह वेज जी मैं आपके पास आँ इससे पहले हाई कोट का क्या इस पर स्टेटमेंट है वो अपने दर्शकों को सुना देते हैं हाई कोट जो हैड़ेड है दा हाई कोट बेंच हैड़ेड बाइड चीफ जस्टिस पृतिनकन दिवाकर वो क्या कह रहे हैं वो कह रहे हैं कि इंटरेम मेजर के तौर पर वो डाइरेक्ट कर रहे हैं कि दा लॉयर शार्व रिमेल दे वर्फ फोर्ट विद अन्टु पर्ज ला कंटेंप्ट अनन केस एनी हिंड्रेंस इस प्रितिंकर दिवाकर की अध्यक्षता वाली उचिता मिन्यायले की खंड पीट अंतरिम उपाय के रूप में निर्देश दिया है कि वकील अपना काम फिर से शुरू करें और अवमानना को शुद करें मामले में किसी वकील या पदादिकारी द्वारा कोई भी बाधा उत्पन की जाती है तो उसे गंभीरता से देखा जाएगा वेजी ये वकीलों की हर्त सक्त होती चली जा रही है बार के दो अध्यक्ष दो मासरचिफ पर अवमानना के आरोप है कंटेम्ट है वकील मान नहीं रही है एक महीने से ज्यादा का समय हो गया है आमागमी से कैसे प्रभावित है और क्या खानून जो बना जो कानून की पैरवी करने वाले लोग है वो स गो जाए बाई जिला जस्ट का ट्रांस्वर नहीं हो रहा इलाबाद हाई कोड ने बोल दिया एंट्रे मेजर के तौर पर अपनी सर्विसेज अपना काम रिज्यूम करें कोड कोड चलने ने लेकिन नहीं चल रहे अब मानना भी हुई है तो सम्मेलन आंधोलन कोड से लेकर रोट तकी दिख रहे हैं क्या करना शाहिए जी बिलकुल नियारिका जी लायर्स या कोई भी कानून से उपर नहीं है इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है डेमोक्रेटिक कंट्री में सिर्फ जनता ही सुप्रिम है ना तो लायर ना तो कोई भी बाड़ी सुप्रिम नही कि लायर्स का कोई भी स्ट्राइक यह इलीगल है और कोड के प्रिमाइसेज में कोई भी स्ट्राइक नहीं हो सकती है ना तो कोड प्रोसीडिंग में कोई भी डिले इस पॉइंट अभ व्यू से कि स्ट्राइक करने का कोई राइट नहीं है और मैं आपको बताओं कि एक लीडि नहीं है कोई भी किया हुआ स्ट्राइक इस तरीके इलीगल और इन्वैलिड है को यह केवल डिमांस्ट्रेशन कर सकते हैं आउट आफ कोड वो चाहे धरने पर बैठें या रेड ब्लैक रीबन रेड रीबन जो अभी अपने आर्म में बाद सकते हैं बट कोड प्रिमाइसेज में नहीं कर सकते हैं अभी रिसेंटली जन्वरी में सुप्रिम कोड ने आपके चो है दिनेश महाईश्वरी जी और बेलायम त्रिवेदी की बेंच ने बिसी आई को भी काल करा है कि जो आलोबर इंडिया इस च इस चिदेंसे बढ़ चुकी है जिसमें कोड अगर स्ट्राइक करेंगे तो जनता को क्या नहीं मिल पाएगा एक दिन में कोई बी दिन होनी चाहिए अप दोनों बने रहे हैं सीधे करते हैं अपने सेयोगी अभिशेक का अभिशेक हमें फील्ड से कि वहां पर क्या हो रहा है ताज़ा हालात क्या है उसकी जानकारी दे रहे उनके पास चलते हैं कानपुर में जिला जज के ट्रांसफर की मांग को लेकर वकीलों का प्रदर्शन थमने का नाम नहीं ले रहा है वहीं वो दवार को करें 52 जिले के 2000 वकील इस प्रदर्शन में पहुँचे वहीं अगर बात करें प्रांती दल के अध्यक्ष की तो उन्होंने स्ताफ तोर पे कहा है अब देखने माली बात होगी कि वापस से यह अंदूलन कब खत्म होता है और सारे काम काज जो सुचार रूप से वो कब सुरू होते हैं बार असोसियेशन कहा है कि अकेले हर्ताल समाप नहीं कर सकते इसको आंदूलन बनाएंगे हमें जेल जाना पड़े कुछ नहीं होता होट से रोट तक काम करेंगे लेकिन जिनके लिए वो काम कर रहे हैं और काला कोट पहन रहे हैं उनका उन्होंने नहीं सोचा धन्यवाद आप दोनों का हमारे साजुडने के लिए और उमीद करते हैं कि स्ट्राइक जल्दी से जल्दी कॉल ओफ हो और एक कोर्ट में सिफ ताला ना लगे कोर्ट न्याय का मंदिर है और मंदिर में याची को प्रार्थी को जाने का पूरा अधिकार है लेकिन पंडित तो होना चाह है उनकी ओर से भगवान के पास इस मंदिर में पूजा करने वाला और उनकी पैरवी करने वाला कोई तो होना चाहिए नमस्कार